Hello friends, welcome to my channel green house. और आज के इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि गुलाब के एक ही ब्रांच पर आप ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ कैसे ले सकते हैं, वो कौन सी कंडीशन है, वो कौन सा खाद है, वो कौन सी चीज़ें हैं जो गुलाब के पौधे की एक ही ब्रांच पर बहुत सारी कलियाँ निकालने के लिए पौधे की मदद करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूँ कि हम क्या-क्या करके कौन से ट्रिक हैं जिनको अगर हम अपने प्लांट पर फॉलो करेंगे तो हमें एक ही ब्रांच पर एक से ज़्यादा कलियाँ मिलेंगी। कौन से वो खाद हैं जिनको डाल करके गुलाब के एक ही पौधे पर ज़्यादा कलियाँ और ज़्यादा फूल हम ले सकते हैं। इसके साथ ही वो कौन से कंडीशन है जो गुलाब के पौधे में एक ही ब्रांच के ऊपर ज़्यादा कलियाँ निकालने के लिए और पौधे के ऊपर बहुत सारी फ्लावरिंग लेने के लिए पौधे की मदद करते हैं। तो स्टेप टू स्टेप इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गुलाब के पौधे की वैरायटी के बारे में, क्योंकि गुलाब के पौधे की जो वैरायटी है वो सबसे महत्वपूर्ण है। अगर आप नर्सरी में गुलाब का पौधा लेने जाएंगे तो आपको वहाँ पर बहुत सारी वैरायटी के गुलाब के पौधे मिल जाएंगे, लेकिन मुख्य रूप से जो वैरायटी गुलाब के पौधे की अवेलेबल होती है नर्सरी में वो होती है हाइब्रिड गुलाब की, जिसको कि आप इंग्लिश गुलाब भी कहते हैं, और इसमें बहुत सारे कलर के फूल आपको मिल जाएंगे। इसके साथ ही मिनिएचर वैरायटी, यानी ऐसी वैरायटी जो छोटे-छोटे फूलों वाले पौधों की वैरायटी होती है, जिसके अंदर एक ही ब्रांच पर गुच्छों में फूल आते हैं। और तीसरी वैरायटी मिलती है देसी गुलाब की वैरायटी। इसके ऊपर भी एक ही ब्रांच पर काफ़ी सारे फूल, गुच्छों में फूल आते हैं। फूलों का साइज़ थोड़ा छोटा होता है, लेकिन फूल काफ़ी सारे आपको एक ही ब्रांच में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो सफ़ेद रंग के फूलों का पौधा आपको दिखाई दे रहा है, एक ही ब्रांच पर बहुत सारे फूल खिले हैं, ये है गुलाब की मिनिएचर वैरायटी। ये काफ़ी सारे रंगों के आपको अवेलेबल हो जाएंगे, जैसे कि ये सफ़ेद गुलाब है। इसके अलावा जो पिंक कलर का आप ये वाला मिनिएचर वैरायटी देख सकते हैं, इसको हम बटन रोज़ भी कहते हैं। बटन रोज़ इसलिए क्योंकि इसके जो फूल हैं वो बटन की आकृति के छोटे-छोटे फूल होते हैं, इसलिए इसको बटन रोज़ भी कहा जाता है। तो जो पहली कंडीशन है वो है पौधे की वैरायटी। अगर आपको बहुत सारे फूल एक ही ब्रांच पर लेने हैं तो आप मिनिएचर वैरायटी का गुलाब का पौधा अपने गार्डन में लगा सकते हैं। इसमें आपको अगर आप बहुत ज़्यादा खाद पानी भी पौधे को नहीं देते हैं तब भी पौधे का नेचर है कि वो आपको एक ही ब्रांच पर बहुत सारे फूल निकाल करके देगा। तो आप मिनिएचर वैरायटी अपने पास ज़रूर लगाएं अगर आपको गुच्छों में फूल चाहिए, या फिर आप देसी गुलाब का पौधा भी लगा सकते हैं अगर आपको गुच्छों में फूल चाहिए। लेकिन जितनी भी मिनिएचर वैरायटी है गुलाब की, उसमें भी आपको टाइम टाइम पर प्रूनिंग ज़रूर करते रहना चाहिए।
अगर आप प्रूनिंग अपने पौधे में करेंगे तभी आपको अपने पौधे के ऊपर ज़्यादा कलियां और ज़्यादा ब्रांचेस भी मिलेंगी। लेकिन अगर आप अपने पौधे की प्रूनिंग नहीं करते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको अपने पौधे में नई ब्रांच कम मिलेगी और आने वाली जो कलियों की संख्या है वो भी कम मिलेगी। आप एक ही पौधे पर देख सकते हैं कि एक ही पौधे के ऊपर जो ब्रांच मोटी है उस पर ज़्यादा कलियां बनी है और जो छोटी और पतली ब्रांच है उसके ऊपर एक ही ब्रांच के ऊपर सिर्फ एक कली ही आ रही है। तो चाहे वैरायटी आपका मिनिएचर हो, अगर आप अपने पौधे की देखभाल ठीक से नहीं करते हैं, उसकी प्रूनिंग नहीं कर रहे हैं, उसको खाना पानी सही तरीके से नहीं दे रहे हैं, तो आपको वो पूरी तरीके से फूल निकाल कर नहीं देगा। तो आप यहाँ पर कुछ चीज़ों का ध्यान रखें, कुछ ट्रिक आपको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। अब टाइम है कि हम हमारे हाइब्रिड गुलाब के ऊपर ज़्यादा फ्लावरिंग कैसे ले सकते हैं, यानी एक ही ब्रांच के ऊपर ज़्यादा कलियां हम कैसे ले सकते हैं, क्योंकि हाइब्रिड गुलाब की भी कुछ ऐसी वैरायटीज़ अवेलेबल है जिनमें एक ही ब्रांच के ऊपर एक साथ काफ़ी सारी कलियां निकल करके आती हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, ये सफ़ेद फूलों वाला गुलाब का पौधा, ये इंग्लिश गुलाब है। इसका मैं ग्राफ्टिंग नोड भी आपको दिखा देती हूँ। ये है इसका ग्राफ्टेड नोड, यानी कि ये ग्राफ्टेड इंग्लिश गुलाब है, लेकिन इसके ऊपर भी आपको गुच्छों में फूल मिलेगा। किसी भी हाइब्रिड गुलाब के ऊपर अगर आपको एक से ज़्यादा कली चाहिए एक ही ब्रांच के ऊपर, तो यहाँ पर आपको अपने पौधे की कटाई छटाई करते रहना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप इसकी प्रूनिंग नहीं करेंगे आपके पौधे में नई ब्रांच नहीं निकलेगी, और अगर पतली ब्रांच निकल कर आती है आपके पौधे में तो आपको कमी कलियां मिलेंगी। जितनी ब्रांच नीचे से निकल कर आएगी, और ब्रांच नीचे से तभी निकलती है जब आप अपने पौधे की कटाई छटाई टाइम पर करते रहते हैं। ये देखिए आप, यहाँ पर मैंने अभी सितंबर के महीने में प्रूनिंग करी थी, लास्ट सितंबर में, तो यहाँ पर ये नई ब्रांच निकल कर आई है और इसके ऊपर कितनी सारी एक ही ब्रांच पर कलियाँ आपको देखने के लिए मिल रही हैं। इसके साथ ही कुछ और पौधे भी मैं आपको दिखा देती हूँ जिसमें एक ही ब्रांच पर बहुत सारी कलियाँ निकल कर आती हैं। चाहे गुलाब हाइब्रिड ही क्यों ना हो, आप एक से ज़्यादा कलियाँ ले सकते हैं। ये पिंक कलर के गुलाब के फूल वाला आप देख सकते हैं कि इसके फूल का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है। इसके ऊपर एक ही ब्रांच के ऊपर एक कली बनी हुई है, लेकिन यहाँ पर एक दूसरी ब्रांच इसी पौधे में निकल कर के आ रही है। ये थोड़ा नीचे से निकल कर आ रही है, आप देख रहे हैं। और इसमें भी मैंने कुछ दिन पहले प्रूनिंग करी थी, नीचे से इसकी ब्रांच को मैंने काटा था और यहाँ पर ऊपर जो ब्रांच आ रही है इसके ऊपर तीन कलियां बनती हुई आपको दिखाई दे रही हैं। तो फ्रेंड्स, इसका मतलब ये है कि आप अपने इंग्लिश गुलाब के ऊपर भी एक से ज़्यादा कलियां ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशन है। आपको ज़्यादा बेसल शूट्स, ज़्यादा नीचे से ब्रांच लेनी है और ब्रांच जो भी आप लेंगे वो मोटी होनी चाहिए। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने पौधे की प्रूनिंग के ऊपर ध्यान देना है, इसकी कटाई छटाई करते रहना है, जिससे आपको ज़्यादा मोटी ब्रांच, ज़्यादा ब्रांच और ज़्यादा कलियों के साथ ब्रांचेस मिलेगी। तो दो कंडीशन मैंने आपके साथ शेयर कर दी कि पहली जो कंडीशन है वो है वैरायटी की और दूसरी कंडीशन है प्रूनिंग की। सही टेक्निक प्रूनिंग का आपको पता होना चाहिए और सही टाइम पर अपने पौधे की प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप अपने हाइब्रिड गुलाब के ऊपर एक से ज़्यादा फ्लावरिंग ले सकते हैं, एक से ज़्यादा कलियाँ ले सकते हैं। अब टाइम है तीसरी चीज़ का, जो कि गुलाब के पौधे में चाहे वो किसी भी वैरायटी का पौधा हो आपका, ज़्यादा कलियाँ निकालने के लिए और ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए पौधे को मोटिवेट करता है, वो है खाद। गुलाब का पौधा एक फीडी प्लांट है, यानी एक ऐसा पौधा जिसको बहुत ज़्यादा खाने की ज़रूरत होती है। अगर इससे आप फूल चाहते हैं तो इसको आपको खाना पानी लगातार देते रहना पड़ेगा। अगर आप इसको अच्छा खाना देंगे तभी ये आपको अच्छे फूल निकाल करके देगा। गुलाब के पौधे में अगर आपको अच्छी फ्लावरिंग चाहिए तो जो सबसे पहला न्यूट्रिशन आपको अपने गुलाब के पौधे की मिट्टी में देना है वो है फास्फोरस। फास्फोरस अच्छी मात्रा में होने पर ही गुलाब ज़्यादा नई ब्रांच निकालता है, ज़्यादा नए बेशल शूट्स निकालता है, यानी ब्रांच नीचे से निकल कर आती है और ब्रांच के ऊपर बनने वाली जो कलियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, यानी एक से ज़्यादा होती है, क्योंकि जो निकलने वाली ब्रांच है वो भी मोटी होती है। तो इसके लिए आपको ऐसे fertilizer देने हैं। अगर आपको मार्केट से fertilizer ख़रीदना है तो आप DAP, bone meal, rock phosphate या फिर एसएसपी यानी कि सिंगल सुपर फास्फेट अपने पौधे की मिट्टी में दे सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास मार्केट का कोई ऐसा fertilizer नहीं है जिसके अंदर फास्फोरस की अच्छी मात्रा है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ तीन ऐसे fertilizer, तीन homemade fertilizer, आसान से नेचुरल सॉल्यूशन, जिनका इस्तेमाल करके आप अपने गुलाब के पौधे में फास्फोरस की कमी को काफ़ी हद तक पूरा कर सकते हैं और अपने पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा कलियां और ज़्यादा मोटी ब्रांच ले सकते हैं। तो वो चीज़ें क्या है, चलिए फटाफट से मैं आपको उनके बारे में बता देती हूँ। तो यहाँ जो पहली चीज़ है हमारे पास ये है अंडे का छिलका। काफ़ी सारे लोग अंडे खाते हैं और घर में ये जो छिलके निकलते हैं इनको फेंक देते हैं, लेकिन अगर आपके पास अंडे के छिलके निकलते हैं तो आप इनको कभी भी फेंके ना, क्योंकि जो अंडे के छिलके हैं वो कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। तो ये कैल्शियम का बहुत ही बढ़िया सोर्स है। इसके साथ ही इसके अंदर कुछ फास्फोरस और मैग्नीशियम की मात्रा भी पौधे को मिल जाती है। इसको इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। इसको आप सुखा करके दो तीन दिन पाउडर बनाकर भी अपने पौधे को दे सकते हैं, या फिर आप कुछ इस तरीके से इसको तोड़ करके इसके छोटे टुकड़े कर लीजिए, क्योंकि ये डिकम्पोज होने में टाइम लेगा और जब इसका असर आपके पौधे को मिलेगा तभी आपका पौधा रिजल्ट दिखाना शुरू करेगा। हम यहाँ पर अंडे के छिलके का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कैल्शियम होने से जो भी नई ब्रांच निकल कर आएगी आपकी वो ज़्यादा मोटी निकलेगी। ये जो कैल्शियम है वो पौधे की जो टिश्यू है उसको बनाने में मदद करता है। तो कैल्शियम देने से अगर पौधे को अच्छी मात्रा में कैल्शियम मिल रही है तो पौधा ज़्यादा हेल्दी और मोटी ब्रांच निकालेगा। तो आपका जो पहला हमारा कंडीशन है कि हमें ज़्यादा मोटी ब्रांच कैसे लेनी है वो पूरी हो जाती है और ये सबसे बढ़िया नेचुरल तरीका है। इसको डालकर ज़्यादा मोटी ब्रांच और एक ब्रांच पर ज़्यादा कलियां आप ले सकते हैं। अब काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो घर में अंडे के इस्तेमाल नहीं करते हैं, अंडे नहीं खाते हैं, तो उनके पास अंडे नहीं होंगे।
अगर आपके पास घर में चौक है, ये जो चौक है जो हम स्लेट पर लिखने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये वही चौक है जो स्कूल में बच्चे ब्लैक बोर्ड पर लिखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये भी कैल्शियम कार्बोनेट का ही बना होता है। तो इससे भी हम हमारे पौधे को कैल्शियम दे सकते हैं, यानी कि गुलाब के पौधे को आप कैल्शियम प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन मात्रा आपको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करनी है। इसका इस्तेमाल करने का जो सही तरीका है, इसको आपको अच्छे से पीस करके इसका पाउडर बना करके डालना है। कुछ लोग सीधा इसको ऐसे ही गाड़ देते हैं, तो ऐसे नहीं करना है आपको। ऐसे करने से आपको इसका जो रिज़ल्ट है वो बहुत देर बाद मिलेगा, क्योंकि ये काफ़ी टाइम लेता है मिट्टी में घुलने में, डिकम्पोज होने में। अंडे का छिलका भी काफ़ी टाइम लेता है, तो बेहतर होगा कि आप इसको पाउडर बनाकर डालें। दूसरी चीज़ जो कि यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आपको अंडे का छिलका या फिर ये जो चौक है इसका इस्तेमाल अपने गुलाब के पौधे की मिट्टी में बार-बार नहीं करना है। महीने में अगर आप एक बार दे देते हैं तो काफ़ी है। अगर आप इसको बार-बार देंगे तो इससे गुलाब के पौधे की जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा एल्कलाइन हो जाती है, क्षारीय हो जाती है। कैल्शियम कार्बोनेट पौधे की मिट्टी को क्षारीय बनाता है। जो अंडे का छिलका है इसका इस्तेमाल मैं बार-बार करती हूँ अपने पौधों में, तो इसका बहुत ज़्यादा बुरा इफ़ेक्ट मुझे अपने पौधे की मिट्टी में दिखाई नहीं देता है। लेकिन जो चौक है इसका रिज़ल्ट तेज़ी से आपको अपने पौधे की मिट्टी में मिलेगा। तो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आपको यहाँ पर चौक का अपने पौधे में नहीं करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा चौक का इस्तेमाल करेंगे तो इससे आपका जो पौधे की जो जड़ें हैं वो न्यूट्रिशन लेना कम कर देंगी और आपके पौधे में फ्लावरिंग रुक जाएगी। तो इसीलिए सिर्फ महीने में एक बार अगर आप इन चीज़ों को अपने पौधे को दे देते हैं तो जो कैल्शियम की मिनिमम मात्रा आपके गुलाब के पौधे को चाहिए वो मिल जाती है। अब जो दूसरा fertilizer है जो कि नेचुरल है और बहुत ही आसानी से हमारे घरों में मिल जाता है और फास्फोरस का सबसे बढ़िया नेचुरल सोर्स है, वो है केले का छिलका। केले के छिलके में पोटाशियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है, लेकिन इसके अंदर फास्फोरस की भी बहुत अच्छी मात्रा पाई जाती है। अगर आप अपने गुलाब के पौधे को फास्फोरस देना चाहते हैं तो इसको सुखा करके और इसका पाउडर बना करके आप अपने पौधे की मिट्टी में डालें। अगर आप इसका लिक्विड fertilizer बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा मात्रा में फास्फोरस हमारे पौधे को नहीं मिलता है। अगर लगता है कि आपके पौधे में फास्फोरस की कमी है तो केले के छिलके को सुखा करके इसका पाउडर बना करके आप अपने पौधे की मिट्टी में डालें। पॉट के साइज़ के हिसाब से आप दो से तीन चम्मच अपने पौधे की मिट्टी में सीधा इस पाउडर को दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं तीन चम्मच पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो कि मैं अपने एक बारह इंच के पॉट में दे रही हूँ। ये केले का जो पाउडर है इसको आप पंद्रह दिन बाद फिर से अपने गुलाब के पौधे को दे सकते हैं अगर आपको ज़्यादा बेहतर रिजल्ट चाहिए, ज़्यादा अच्छा रिजल्ट चाहिए। और ये जो केले के छिलके हैं ये किसी भी तरीके से आपके पौधे को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। अगर इसकी मात्रा आप थोड़ी सी ज़्यादा भी दे देंगे तब भी ये हमारे पौधे को किसी भी तरीके का नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, क्योंकि ये पूरा का पूरा एक नेचुरल सॉल्यूशन है हमारे पौधे के लिए। अब टाइम है तीसरी चीज़ का, जो कि बहुत ही आसान और फ्री का fertilizer है, जो कि हमारे घर में रोज़ ही निकलता है और ये भी फास्फोरस का बहुत ही बढ़िया नेचुरल सोर्स है। ये चीज़ क्या है?
जो रोज़ हमारे घर के किचन में निकलता है और इसको हम फेंक देते हैं। फ्रेंड्स, ये है आटे की भूसी। जो आटा आप खरीद करके लाते हैं उसको छन्नी में छानते हैं और छानने के बाद ऊपर जो भूसी बच जाती है, यानी गेहूं की जो भूसी बच जाती है गेहूं के छिलके की, इसको आप फेंक देते हैं, ये वेस्ट होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस भूसी का इस्तेमाल बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट को बनाने में किया जाता है जो कि हमारे शरीर को कैल्शियम और फास्फोरस देते हैं। तो ये जो चीज़ है जिसको आप वेस्ट समझ रहे हैं, इसको बिल्कुल भी ना फेंकें और इसका इस्तेमाल आप अपने पौधे की मिट्टी में कर सकते हैं। इसको चाहे तो आप पहले बहुत सारा इकट्ठा करके और मिट्टी में डिकम्पोज करके भी अपने पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप अगर इसको सीधा इस तरीके से डालेंगे तब भी ये आपके पौधे को नुकसान नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि इसको कभी भी आप अपने पौधे की मिट्टी के ऊपर ना बिखराएं। ऐसा करने पर आपके पौधे की मिट्टी में ऊपर चींटियाँ लग सकती हैं, फंगस भी लग सकता है। आपको इसको मिट्टी में थोड़ा सा नीचे डालना है और डालने के बाद आपको इसको अच्छे से मिट्टी से ढक देना है। ये डिकम्पोज होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेता है और इसका रिज़ल्ट भी आपको बहुत जल्दी अपने पौधे के ऊपर देखने के लिए मिलना शुरू हो जाएगा। इसका इस्तेमाल आप दो चम्मच पौधे की मिट्टी में पंद्रह दिन में एक बार कर सकते हैं। एक बार आप इसका इस्तेमाल करके अपने पौधे में ज़रूर देखें। ये बहुत ही बढ़िया नेचुरल सोर्स है फास्फोरस का और आजकल इसका इस्तेमाल मैं अपने पौधे में कर रही हूँ। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।